नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे surgical mask के बारे में। इसको सही तरीका क्या है पहनने का। हमेशा इसको बाहर के सरफेस को बाहर और अंदर के सरफेस को हमेशा अंदर ही पहनना चाहिए। कुछ लोग इसे उल्टा पहनते हैं, क्यों अभी मैं आगे बताता हूँ। इसको अंदर के सरफेस को अंदर पहन करके यहाँ पे लगाना होता है और इसको अपने नाक पे ले जा करके फिट करना है। इस तरह से इसको पहनना होता है पूरा सरफेस को कवर करके, ठीक है। क्या आपको पता है कि इसमें थ्री लेयर होते हैं, तीन लेयर। मैं आपको दिखाता हूँ कि ये थ्री लेयर क्या काम करते हैं, ठीक है। इसमें तीन लेयर पाए जाते हैं जो हमारे शरीर का वायरस और बैक्टीरिया से प्रोटेक्शन करते हैं, ठीक है। ये है बाहर का लेयर, ठीक। और जैसे ही हम इसको जब हम मैंने कट किया तो तीन लेयर निकल करके आएंगे। ये है बाहर का लेयर, आपको दिख रहा होगा। ये है अंदर का लेयर और ये है जो सबसे अंदर हमारे चेहरे से अटैच होता है वो, ठीक। ये आउटर सरफेस पे है, ये मिडिल लेयर है और ये अंदर का सरफेस है। तीनों का अलग-अलग काम है। ये जो बाहर का सरफेस होता है ये हमारा पानी को भी अंदर आने से रोकता है। सपोज़ कोई आ, आ, इस वाटर स्प्लैश है या बैक्टीरिया किसी माध्यम से आप बात कर रहे हो, सामने वाला बात कर रहा है और वहाँ से फोमाइट्स या एरोसॉल यहाँ से होकर के निकलता है, तो ये वाटर को आने नहीं देता अंदर, ठीक। इससे पहले लेयर से वाटर अंदर नहीं आता है। दूसरे लेयर से जो भी माइक्रोब्स होते हैं वो अंदर नहीं आते हैं, क्योंकि जो दूसरा लेयर होता है वो मेल्ट ब्लोन पॉलीमर से बना होता है, माइक्रोफाइबर, ठीक है। इसको बनाने के लिए क्या किया जाता है कि माइक्रोफाइबर को क्रश करके खूब जेट के थ्रू एक रोलर पे स्प्रे करते हैं और उसको ड्राई किया जाता है, उसके थ्रू ये बनता है। ये है अंदर का मिडिल लेयर जो हमारे माइक्रोब को अंदर आने से रोकता है। तीसरा जो लेयर है ना, ये क्या करता है कि जब हमारे चेहरे से ये कांटेक्ट में आता है तो हमारे नाक से निकलने वाले या मुंह से निकलने वाले जितने भी वाटर वेपर होंगे उनको ये एब्जॉर्ब कर लेता है। तो हमें इसीलिए करेक्ट तरीके से पहनना चाहिए कि जो हमारा मुंह से वाटर वेपर निकल रहा है वो अंदर वाले लेयर से एब्जॉर्ब हो जाए, बीच वाला लेयर हमारे माइक्रोब को बाहर ना जाने दे और बाहर के माइक्रोब को अंदर ना आने दे। और ये जो सबसे आउटर लेयर है वो वाटर रेजिस्टेंस होता है, बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन हाँ जो हम जो सामने वाला बात कर रहा है तो उससे जो ड्रॉपलेट निकलते हैं उसके जो वाटर को ये अंदर नहीं आने देता है। तो always wear like this, not like this, okay. आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। स्वस्थ रहेगा भारत तभी बढ़ेगा भारत।